Welcome to my channel SK KNOWLEDGE CLASS. Bihar board exam 2022 के लिए class 10th गणित का मॉडल सेट 1 सॉल्व करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। यहाँ देखिए क्वेश्चन एक से लेके हम हल कर कर के आप लोग को ऑब्जेक्टिव बताएंगे, ठीक ना। बहुत विद्यार्थी ऑब्जेक्टिव हल करने नहीं जानता है, तो सिर्फ वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। तो हम इस कॉपी पर भी हल करते जाएंगे, ठीक ना। जी जिसका जो आंसर होगा हल कर करके आपको यहाँ हम समझाएंगे, ठीक। जैसे पहला क्वेश्चन दिया, निम्नलिखित में कौन सी सबसे छोटी संयुक्त संख्या है। तो इसमें देखिए ऑप्शन ए में 1 2 3 4 दिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी। जैसे पाई है, पाई क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है, ए आंसर हो जाएगा, ठीक ना। फिर तीसरा है, निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। तो इसमें अपरिमेय संख्या मांग रहा है, ठीक ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। तो बी कैसे, देखिए हम निकाल के यहाँ दिखाते हैं तीसरा का। तो दो बटे रूट अंदर दस, ठीक ना। तो दो एका दो, पाँच दूनी दस, तो क्या आ जाएगा ये एक बटे पाँच अंदर रूट, रूट से तो बाहर नहीं निकलेगा, यानी कि बी मेरा आंसर हो गया। उसके बाद चौथा दिया है, दो संख्याओं के लोसो तथा मोसो बराबर हैं तो संख्याएं हैं। तो क्या संख्या? पहला ऑप्शन है अभाज्य, दूसरा है बराबर, तीसरा है सह अभाज्य और चौथा है संयुक्त। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बराबर। क्यों? क्योंकि लोसो तथा मोसो कब बराबर होता है? जब दोनों संख्या बराबर रहे, यानी कि दो, दो का जब लोसो मोसो निकालेंगे तो दोनों बराबर आएगा, ठीक ना। या मान लीजिए चार कोमा चार रहे तो दोनों का लोसो मोसो बराबर आएगा, ठीक ना, अगर बराबर संख्या रहे तो। पांचवा क्वेश्चन दिया है कि जीरो पॉइंट दो नौ बार लगा हुआ है, तो इतना बराबर है, यानी कि इसमें कौन मान होगा। तो हम इसको हल करके आपको समझाते हैं कैसे आएगा। तो क्या करना है, अगर पॉइंट हटाएंगे जीरो पॉइंट नौ दो ऐसे रिकरिंग है, पॉइंट हटाएंगे तो एक सौ आ जाएगा बटे में, ठीक है। यानी कि क्या हो गया कि उनतीस बटे एक सौ, ठीक। इसमें नीचे जो घटाते हैं देखेंगे इसके बगल में कई अंक है, तो इसके बगल में कोनो अंक नहीं है, ठीक ना, रेकरिंग वाला के बगल में तो कोनो अंक नहीं है तो दस पे पावर जीरो घटाएंगे। ऊपर में जो घटाते हैं इसके बगल में जितना अंक है ना उतना घटाते हैं, तो इतना कुछ अंक नहीं है तो जीरो है, यानी कि क्या आ जाएगा उनतीस में जीरो घटेगा उनतीस से बटे एक सौ, दस पे पावर एक का मान क्या हो जाएगा एक, यानी कि क्या आ गया उनतीस बटे निन्यानवे। तो उनतीस बटे निन्यानवे ऑप्शन देखिए कहाँ पर है, उनतीस बटे निन्यानवे डी में है। तो पाँच का सही आंसर क्या हो गया, डी। छठा देखिए, वन माइनस साइन स्क्वायर साठ degree, one minus sine square साठ डिग्री का मान मांग रहा है। तो one minus sine square, sine square साठ डिग्री यानी कि साइन साठ का जो मान होता है रूट थ्री बाय टू होता है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन घटा रूट तीन का स्क्वायर तीन, दो का स्क्वायर चार। जब लघुत्तम लेंगे चार एका चार घटा तीन बटे चार यानी कि एक बटे चार आ जाएगा, जो कि हमको ऑप्शन सी में दिया है, ठीक है ना। अब सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है, ठीक ना। तो इसमें सबका हर का जो है ना गुणनखंड कर करके चेक करेंगे, जिसमें दो और पाँच आ जाए तो शांत हो जाएगा, ठीक ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। इसका हम हल करके दिखाते हैं, बाकी सब वो शांत दशमलव प्रसार है, ठीक ना। सबका हल करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो हम एक का हल करके दिखाते हैं आपको। जैसे सात बटे चालीस है, ठीक ना, तो सात चालीस को तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस, पाँच आ जाए तो क्या हो जाएगा शांत, ठीक है ना। अब बाकी और कुछ भी आ जाए दो तीन तो वो शांत हो जाएगा। सात नंबर का भी आंसर निकल गया। अब चलते हैं आठ नंबर का। आठ नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार अशांत है। अशांत मान करके चेक कर लेना है, तो हम डी का आपको निकाल के दिखा देते हैं। जैसे इकतीस बटे तीन सौ तैतालीस है, तो जब हम तो इकतीस बटे तीन सौ तैतालीस को जब तोड़ेंगे तो ये आ गया इकतीस बटे सात पावर तीन, सात आ गया ना, तो ये वो शांत हो गया, ठीक ना। तो आठ का क्या हो जाएगा डी। नौवां क्वेश्चन दिया है चार सौ के अभाज्य गुणनखंड में पाँच का घातांक है, तो पाँच का घातांक का रहा है निकालने, ठीक ना। चार सौ के गुणनखंड कर लेते हैं हम, चार सौ का गुणनखंड तो दो से तोड़ेंगे दो सौ, दो से एक सौ, दो से पचास, दो से पच्चीस, पाँच से पच्चीस पच्चीस, यानी कि क्या आ गया दो पे पावर एक दो तीन चार, ठीक, गुना पाँच पे पावर एक दो, पाँच पे पावर दो, तो हमसे क्या मांग रहा है पाँच का घातांक, तो क्या निकला दो ही ने निकला, दो ही ना निकला। दस नंबर का क्वेश्चन है कि यदि 130 बराबर 15 गुना आठ प्लस दस तथा मोसो 130 कोमा पंद्रह बराबर मोसो एक्स कोमा वाई तो एक्स कोमा वाई बराबर होगा। यानी कि 130 बराबर जो हमको दिया है कि 15 गुना आठ प्लस दस, और जब हम 15 को जब तोड़ेंगे तो क्या लिखेंगे, यानी कि संबंध किसमें है, 15 और 10 में संबंध है, वही कह रहा है निकालने, तो क्या हो जाएगा ए, 15 और 10 में संबंध, ठीक। उसके बाद ग्यारह में कह रहा है रूट 125 का परिमेयकरण गुणांक है, तो रूट 125 जब इसको तोड़ेंगे तो पचे पच्चीस पंचे सवा सौ, दो गो पाँच मिलके बाहर निकल जाएगा, रूट में गो पाँच रह जाएगा। तो इसका गुणांक देखिए क्या आ गया, रूट पंद्रह का कह रहा है किसी द्विघात बहुपद के शून्यक यदि माइनस चार एवं सात है तो द्विघात बहुपद है, ठीक ना। यानी कि शून्यक जो है यानी कि एक अल्फा बराबर हमको माइनस चार दिया है, ठीक ना, और बीटा बराबर क्या दिया है सात। तो इसमें सबसे शून्यक निकालने के लिए हमको पहले अल्फा प्लस बीटा निकाल लेंगे। तो अल्फा प्लस बीटा जो निकालेंगे तो अल्फा का मान माइनस चार प्लस सात, तो ये कितना आ जाएगा तीन। उसके बाद अल्फा इंटू बीटा निकाल लेंगे, यानी कि अल्फा गुना अल्फा क्या है माइनस चार गुना सात, सात चौके माइनस अट्ठाईस निकल जाएगा, ठीक ना। ये जो निकला, अब द्विघात बहुपद बराबर सूत्र होता है, द्विघात बहुपद बराबर सूत्र होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ठीक है ना, ये सूत्र होता है। तो x square minus alpha plus beta हमको कितना है, अल्फा प्लस बीटा यहाँ देखिए अल्फा प्लस बीटा हमको कितना आया है तीन, यानी कि तीन x plus alpha into beta कितना आया, अल्फा इंटू बीटा माइनस अट्ठाईस, स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस माइनस माइनस अट्ठाईस, ये आंसर हो गया। तो अब इस x square minus three x minus अट्ठाईस सी में है, ठीक ना, इसका आंसर सी हो गया।
अब सोलह में देखिए दिया है, एक द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः पाँच तथा सोलह है तो द्विघात बहुपद होगा। यानी कि शून्यकों का योग यानी कि अल्फा प्लस बीटा योग कहते हैं, ठीक है ना। कितना दिया है? पाँच। फिर गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा कितना दिया है? छः। तो वही निकालना है द्विघात बहुपद यानी कि x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ठीक है ना। तो x square minus alpha plus beta का मान पाँच, x plus alpha into beta का मान छः, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस छः, तो बी में है, ठीक है ना। सत्रह का दिया है, यदि बहुपद वाई स्क्वायर घटा छः वाई प्लस आठ के शून्य का अल्फा बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान होगा। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बाय ए, ठीक ना। तो ई हुआ ए, इसके बगल में कुछ तो एक है, ठीक ना, और यहाँ ई हुआ बी, ई हुआ सी, तो सी के जगह क्या है? आठ, तो आठ बटे ए, ए के जगह क्या है? नहीं कुछ तो एक, तो यानी कि आठ ही हो गया, ठीक ना। तो आठ कहाँ पर है? जो कि ए में है, ठीक। अठारह दिया है, अठारह दिया है बहुपद एफ एक्स बराबर थ्री एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस दो तो एफ माइनस वन का मान होगा, यानी कि जहाँ जहाँ एक्स है ना वहाँ माइनस वन बैठाएंगे, ठीक ना। तो समीकरण हमको क्या दिया है, ये थ्री एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस टू, कह रहा है माइनस वन बैठाने, ठीक ना। थ्री एक्स की जगह माइनस वन का स्क्वायर माइनस सात एक्स की जगह माइनस वन प्लस टू, तो तीन एक का स्क्वायर एक के माइनस है तो प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस सात एक सात प्लस दो, तीन एक तीन प्लस सात प्लस दो, सात तीन दस दो बारह, तो बारह कहाँ पर है? बी में। मेरा आंसर हो गया, ठीक ना। उन्नीस का दिया है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यक है, तो क्या दिया है? एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर उधर प्लस थ्री, और जब एक्स बराबर निकालेंगे तो रूट तीन कोमा माइनस रूट तीन, रूट निकलने के बाद प्लस माइनस लग जाता है, ठीक ना, जो कि हमको बी में दिया है ऑप्शन। बीस नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में कौन six x minus two y बराबर छः तथा दस एक्स प्लस टू वाई बराबर बत्तीस का हल है। तो इसको हम विलोपन विधि से हल करते हैं, ठीक ना। क्या दिया है? Six x minus two y बराबर जीरो, उसके बाद दस एक्स प्लस टू वाई बराबर बत्तीस, तो माइनस प्लस है क्या है कट जाएगा, दस छः सोलह एक्स बराबर बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस यानी कि एक्स, एक्स बराबर दो। उसके बाद क्या करेंगे, एक्स का मान यहाँ बैठा देंगे, ठीक ना, जैसे वहाँ कोनो समीकरण वन या समी, समीकरण वन या समीकरण टू में, यानी कि six x minus two y बराबर जीरो है ना, तो सिक्स एक्स की जगह ये दो रख देंगे, माइनस टू वाई बराबर जीरो, तो छः दूनी बारह घटा दो वाई बराबर जीरो। और जब माइनस टू वाई बराबर निकालेंगे तो प्लस है तो माइनस बारह, दो से छः बेर में कट गया, यानी कि वाई बराबर छः निकल गया, ठीक ना। और हमको x बराबर दो निकला है, यानी x बराबर दो y बराबर छः, देखिए कहाँ पर है, x बराबर दो y बराबर छः बी में है, ठीक ना। आज की वीडियो में बस इतना ही। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले और घंटी को दबा के ऑल कर दें।